हो जाइए तैयार मैथ्स के सवाल पर करने करारा प्रहार और तैयार है आपके लिए अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन Bihar और मैं चंदन आप सभी का करता हुआ अभिनंदन और बना रहे हमारा आपका Bihar अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन के साथ प्यार भरा बंधन। तो चलिए आज के सेशन की हम लोग शुरुआत करें और बात करेंगे हम लोग सर Bihar शिक्षक सेवेंथ फ़ेज़ के लिए फुली डेडिकेटेड ये क्लास और इसमें हम लोग सबसे पहले बात करेंगे आ, सर Syllabus पे कि क्या अपने लोगों को पढ़ना है कौन कौन सी कंटेंट हम लोगों को पढ़ना है उस पर हम लोग बात करेंगे। तो सभी लोगों का स्वागत है और यहाँ पे जो Syllabus की बात करें तो सबसे पहले जो हम Syllabus में देख रहे हैं वो क्या है अपना कि सर बेसिक अर्थमेटिक ऑपरेशन और बेसिक अर्थमेटिक ऑपरेशन, साथ ही साथ आपका सर दूसरा है आपका सिंप्लीफिकेशन, तीसरा है आपका नंबर सिस्टम। ये नंबर सिस्टम ये आपका बहुत मतलब इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ये आपका नंबर सिस्टम और ये नंबर सिस्टम के अंतर्गत ही ये दोनों पॉइंट्स आपको आ जाएँगे कि बेसिक अर्थमेटिक ऑपरेशन और सिंप्लीफिकेशन, ये दोनों के दोनों इसी चैप्टर में आपका आ जाएगा, दोनों के दोनों इसी चैप्टर में आ जाएगा। उसके बाद है सर आपका एलसीएम एचसीएफ, सर्ड्स और इंडाइसेस, घातांक और करनी, फिर है आपका sir percentage, profit and loss, उसके साथ आपका डिस्काउंट ऐड हो जाएगा, ठीक है। एसआई और सीआई, सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट, सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट, ठीक है। उसके बाद है सर एवरेज, एवरेज मतलब औसत, ratio and its application, ratio and its application. अब ratio and its application, its application में आपका क्या क्या आ जाएगा, तो इट्स एप्लीकेशन में बात कर ले तो इट्स एप्लीकेशन में आपका सर एज इंक्लूड हो जाएगा, इसमें आपका सर पार्टनरशिप इंक्लूड हो जाएगा, पार्टनरशिप आपका इंक्लूड हो जाएगा और साथ ही साथ आपके सर इसमें मिक्सचर इंक्लूड हो जाएँगे, ठीक है। Ratio and its application, chapter का नाम ये जो बड़ा आसानी से लिखता है कि रेशियो एंड इट्स एप्लीकेशन, तो रेशियो एंड इट्स एप्लीकेशन, ये एप्लीकेशन लिखने का मतलब है कि रेशियो की एप्लीकेशन जहां जहां इस्तेमाल होगी वो सारे टॉपिक से हम सवाल पूछेंगे, जहां जहां आपका इस्तेमाल होगा एप्लीकेशन वो हम सारे टॉपिक्स पूछेंगे। That is आपका एज हो गया, पार्टनरशिप हो गया, मिक्सचर हो गया, ये तीनों चैप्टर आपका इसी में इंक्लूड हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद है सर आपका टाइम एंड वर्क, उसके बाद है आपका टाइम एंड वर्क, फिर है आपका सर पाइप एंड सिस्टर्न, ठीक है। फिर टाइम एंड डिस्टेंस है और उसके बाद मेंसुरेशन। टाइम एंड डिस्टेंस में आपका सर ट्रेन इंक्लूड होगा, ट्रेन इंक्लूड होगा और साथ ही साथ आपके sir boat and stream include होंगे, और boat and stream, boat and stream include होगा, ठीक है। तो ये आपको बेसिकली ये चैप्टर्स अपने को कंप्लीट करने हैं, ये चैप्टर से आपका पूछा जाएगा, ठीक है। <clears throat> तो नंबर सिस्टम ये आपका सबसे इंपॉर्टेंट रोल निभाएगा नंबर सिस्टम, चाहे तो वो आप प्राथमिक के लिए हो, चाहे उच्च माध्यमिक के लिए हो या माध्यमिक के लिए हो। तो नंबर सिस्टम आपका सर सबसे अहम रोल प्ले करेगा। मतलब आपको कहने का मतलब है कि अगर आप तीन चार चैप्टर को अच्छे से पकड़ में लाते हैं, तीन चार चैप्टर को आप अच्छे से पकड़ में लाते हैं, जैसे आपका हो गया सर नंबर सिस्टम हो गया, ठीक है, उसके बाद आपका हो गया सर परसेंटेज, उसके बाद हो गया सर आपका परसेंटेज, परसेंटेज, फिर आ गया आपका सर रेशियो, फिर हो गया आपका सर रेशियो, और आपका सर है मेंसुरेशन, मेंसुरेशन, मेंसुरेशन। ये अगर आप इन चैप्टर पे पकड़ बना लिए तो आपका सर मैथ्स का बेड़ा पार हो जाएगा, मैथ्स का बेड़ा पार हो जाएगा, ठीक है, मैथ्स का बेड़ा पार हो जाएगा। अब आप लोग को लग रहा होगा ज्योमेट्री, तो ज्योमेट्री भी आपको हम इसमें जोड़ देंगे। ये ज्योमेट्री आपका टाइप नहीं हुआ है, ज्योमेट्री हम इसमें आपका सर ऐड कर देंगे, ठीक है ना, ज्योमेट्री आपका हम इसमें ऐड कर देंगे, ज्योमेट्री भी आपको कराया जाएगा, ज्योमेट्री भी आपको कराया जाएगा, ठीक है ना। <clears throat> Clear है? तो इतने टॉपिक्स हम लोगों को कंप्लीट करना है, इतने टॉपिक्स हम लोगों को क्या करना है सर, कंप्लीट करना है। तो आज जो हम बेसिकली बात करेंगे, ये हमारा सर हो गया सर Syllabus, ये हमारा Syllabus हो गया। आ, सभी लोगों को आपको लिखा लिखाया पीडीएफ क्लास के बाद लग जाएगी, है ना, लिखा लिखाया पीडीएफ आपको क्लास के बाद क्या हो जाएगा सर, लग जाएगा, ठीक है ना, क्लास के बाद आपका लग जाएगा, ठीक है, परेशान नहीं होना है। अब उसके बाद हम बात कर लें कि सर अपने को अब क्या-क्या चीजें जो है वो अपनानी है, उस पर हम बात कर लें कि क्या-क्या चीजें अपनानी है। ट्रिग्नोमेट्री अलजेब्रा नहीं है साहब, ट्रिग्नोमेट्री अलजेब्रा नहीं है, डेटा सफिशिएंसी नहीं है सर, डेटा सफिशिएंसी नहीं है, बैंकिंग का ये क्लास नहीं है बाबू, ये क्लास आपका सर Bihar शिक्षक के लिए और बीपीएससी कंडक्ट कराती है, और बीपीएससी जब कंडक्ट कराएगी तो इसमें आपका डेटा सफिशिएंसी वगैरह नहीं रहेगा, ठीक है ना। चलिए <clears throat> अब हम यहाँ पे बात करें कि सर हम लोगों को क्या-क्या चीजें अपनानी पड़ेगी। तो सबसे पहला जो हम बेसिकली एकदम बिल्कुल बेसिक से बात करेंगे तो आपको सबसे पहले एक से लेके तीस तक का आपको क्या याद रखना है सर, एक से लेके तीस तक का आपको सर टेबल याद रखना है। देखिए आप चाहे तो अभी आप कितने भी मतलब क्वालिफिकेशन लेके बैठे हो, बीएड करे, सीटेट करे, या फिर आप पीजी हो, एमए हो, डीए हो, जो भी हो, डजेंट मैटर, ठीक है ना। यहाँ पे मामला सर कंपटीशन का है, यहाँ पे मामला कंपटीशन का है। जैसे बहुत सारे लोगों का इस तरह का भी कमेंट चलता है कि आ, सर आज के डेट में कंपटीशन बीपीएससी द्वारा जो बीपीएससी शिक्षक की भर्ती कराई जा रही है उसमें कुछ शिक्षक तो ऐसे भी पढ़ा रहे हैं जो खुद एक टीचर नहीं है। तो कहीं ना कहीं सर ये चीजें हैं। तो मामला जो होती है कि सर सीटेट करना, बीएड करना ये अलग मैटर है, लेकिन यहाँ पे कंपटीशन को लड़वाना ये अलग मैटर आती है। ये कंपटीशन लड़ने आप जा रहे हैं, है ना। सीटेट किए, बीएड किए, वो दूसरी मैटर थी, ठीक है, वो दूसरे मैटर पे रखिए। और यहाँ पे जो मैटर है ये कंपटीशन का मैटर है, और कंपटीशन में कैसे हम लोगों को तैयारी करनी है और उसकी बात हम लोग करेंगे, ठीक है ना, उसकी बात हम लोग करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको एक से लेके तीस तक का आपको क्या याद रखना है सर, टेबल याद रखना है, ठीक है। आपको बड़ा अचंभा लग रहा होगा कि सर टेबल याद करना पड़ेगा, सर हम कंप्यूटर साइंस के लिए अप्लाई कर रहे हैं, सर हम आ, सर मैथ्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं, हम साइंस टीचर के लिए, हम हिंदी टीचर के लिए, तो सर हमको क्या टेबल याद करना पड़ेगा? तो जी हाँ, याद करना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो याद करना पड़ेगा पहला चीज। दूसरा चीज आपको करना क्या है, ध्यान से समझते चलिएगा। दूसरा जो है वो आपका क्या है, एक से लेके पच्चीस तक का आपको क्या करना है सर, स्क्वायर याद रखना है। एक से लेके पच्चीस तक का आपको स्क्वायर याद रखना है। और तीसरा जो है वो अपना क्या है सर कि एक से लेके दस या पंद्रह तक का क्यूब, दस या पंद्रह तक का क्यूब याद रखना पड़ेगा। एक से लेके दस या पंद्रह तक का आपको क्या याद रखना पड़ेगा सर, क्यूब याद रखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये तीन चीजें आपको करनी पड़ेगी सर, ये तीन चीजें आपको करनी पड़ेगी, बाकी काम हमारा है, बाकी काम हमारा है। हालाँकि हम आपको स्क्वायर निकालने के लिए, क्यूब निकालने के लिए भी सिखाएँगे, ठीक है ना। लेकिन आपको बेसिकली ये इतना आपको देखिए, कंपटीशन लड़ने वाले छात्र के पास ये तीन चीजें आपकी होनी चाहिए, ये फंडामेंटल जानकारी हो कह सकते हैं, ठीक है ना। <clears throat> फंडामेंटल जानकारी कह सकते हैं कि सर आपको एक से पच्चीस तक का स्क्वायर, एक से दस या पंद्रह तक का क्यूब, ये चीजें आपको याद रखनी है, ठीक है। बात करें सर, आ, हम अपनी बात कर लें कि सर आ, अपनी बात तो हमारा नाम है सर चंदन कुमार भास्कर, ठीक है। चंदन कुमार भास्कर बेसिकली हम सर आ, आ, Bihar से बिलोंग करते हैं और Bihar में नालंदा डिस्ट्रिक्ट हमारा घर हुआ, ठीक है। नालंदा डिस्ट्रिक्ट घर है और अभी जो हमारा रहना सहना होता है, मतलब हमारा नहीं हमारे बाल बच्चे का रहना सहना होता है वो गया में होता है। तो बेसिकली हम Bihar से हैं और सर प्योर मगही क्षेत्र से हम बिलोंग करते हैं, तो हमारे क्लास के साथ आपको थोड़ा सा एडजस्टमेंट करना पड़ेगा, क्योंकि जब हम क्लास अपने रिदम में आते हैं तो हमारे टोन में थोड़ी सी मगही की झलक दिखती है। मगही हो, भोजपुरी हो, अंगिका हो, बजरिका हो, मतलब अपने लोकल टोन पे हम जैसी रिदम पकड़ते हैं वो आता है। हालाँकि कोशिश हमारी ये रहती है कि उस रिदम में हम ना आए, उस रिदम में हम ना आए, बट होता क्या है कि कभी-कभी जो है वो फ्लुएंस में निकलता है, तो उसको आप लोग माइंड नहीं करिएगा, उसको आप लोग माइंड नहीं करिएगा। मैटर है सर हमको क्रीम निकालना है, हमको काम निकालने से मतलब है, डजेंट मैटर की लैंग्वेज क्या है। हालाँकि हम उसका अच्छा खासा ख्याल रखेंगे कि सर वो टोन ना आए, ठीक है ना, वो टोन ना आए, इसका हम अच्छा खासा ख्याल रखेंगे, ठीक है ना। चलिए <clears throat> तो ये चीजें हैं। और बात कर ले सर तो 9 सितंबर, 9 सितंबर, 9 सितंबर 2005 को ये कलम उठा था किसी को गाइड करने के लिए, चाहे तो वो चार बच्चों का एक क्लास हो, चाहे तो वो मतलब धीरे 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 कारवां बनता गया और ऑल ओवर इंडिया कोई भी इंस्टीट्यूट नहीं छूटा जो हमसे छूट गया हो, है ना। बाकी मतलब कि बहुत ऊपर नीचे अप डाउन सब कुछ देखे हैं और ये ऑनलाइन की दुनिया में पिछले दो तीन साल से हम हैं और आज आपके सामने है, ठीक है ना। <clears throat> आज आपके सामने वाला, हालाँकि आप लोग यूट्यूब पे हमारी क्लास देखे होंगे तो यूट्यूब पे क्लास जो देखे होंगे तो उससे साफ तौर पे ज़ाहिर है कि हम कैसे पढ़ाते हैं और कैसे पढ़ाएँगे वो आप लोग को भली भांति क्लियर है, ठीक है ना। चलिए <clears throat> तो ये चीजें हैं। अब हम लोग यहाँ पे बात करेंगे सर नंबर सिस्टम की। नंबर सिस्टम से हम लोग चीजों की शुरुआत करते हैं, बिल्कुल बेसिक से नंबर सिस्टम से हम लोग चीजों की शुरुआत करेंगे, ठीक है ना। और ध्यान से सुनिएगा, जब मैथ्स को बहुत लोग बहुत हल्के में ले रहे हैं, मैथ्स को बहुत लोग बहुत हल्के में ले रहे हैं। हालाँकि जो माध्यमिक और उच्च माध्यमिक वाले हैं तो वो तो हल्के में ले रहे हैं तो कोई बात नहीं है ना, क्योंकि उनका तो एक अस्सी नंबर का पेपर ही है, ठीक है ना, तो वो तो अलग ही अपना आ, अलग ही दुनिया में चल रहे हैं। बाकी चालीस नंबर में भी मैथ्स आपका बटेगा, मैथ्स है, रीजनिंग है, जीके जीएस है, तो ये बट के मैथ्स का एक छोटा सा पार्ट रह जाएगा। लेकिन जो छात्र प्राथमिक के हैं, जो छात्र प्राथमिक के हैं, अगर हम उनकी बात करें तो वो 120 नंबर का पेपर है और 120 नंबर में किस प्रकार से वो पार्टीशन करेगा ये अभी क्लियर नहीं किया गया है। तो अगर आप हल्के में ले रहे हैं तो माइंड कर लीजिए, चीजों को दिमाग में बैठा लीजिए कि कोई भी चीजें जो है वो हल्के में नहीं लेना है। एक छोटी सी चींटी भी एक हाथी को कभी-कभी नचा देता है, ठीक है ना। तो अगर जो आप लोग हल्के में ले रहे हैं ना मैथ्स को, तो कि तो उसको आप लोग थोड़ा सा दिमाग से हटा लीजिए। स्कोरिंग सब्जेक्ट होता है मैथ्स और रीजनिंग। मैथ्स और रीजनिंग बात करें तो स्कोरिंग सब्जेक्ट होता है। बाकी जीके जीएस का क्या है, Bihar का राष्ट्रपति फलना अगर याद है तो हम बनाएँगे, नहीं याद है तो कहानी खत्म, ठीक है ना, नहीं याद है तो कहानी खत्म, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें हैं। तो मैथ्स और रीजनिंग जो है कि अगर आपको इसका कंसेप्ट अगर पकड़ में है, कंसेप्ट अगर पकड़ में है तो आप यहाँ पे सवाल को डील कर लेंगे अच्छे से, सवाल को डील कर लेंगे अच्छे से, ठीक है ना। चलिए <clears throat> अब हम यहाँ पे बात कर ले नंबर सिस्टम की, तो नंबर सिस्टम बेसिकली चार पार्ट में बंटता है, है ना। नंबर सिस्टम जो है वो आपका क्या होगा सर, तो चार पार्ट में आपका बटेगा, चार पार्ट में बटेगा। जैसे बात कर लें तो ये है सर आपका डेसिमल नंबर सिस्टम, है ना। सबसे पहले जो हम बात करें तो वो है आपका सर डेसिमल नंबर सिस्टम, दशमलव संख्या प्रणाली, है ना। डेसिमल नंबर सिस्टम, दसंख्या दशमलव संख्या प्रणाली। इसमें क्या होता है, numbers with base is ten, इसका जो बेस होता है वो आपका क्या होता है सर, टेन होता है, है ना। बेस आपका क्या होता है सर, टेन होता है। तो ये आपका कहलाता है सर डेसिमल नंबर सिस्टम, ठीक है। दूसरा क्या होता है sir, binary number system. Binary number system, इसमें जो आपका बेस होता है सर आपका क्या होता है सर, दो होता है। बेस आपका क्या होता है सर, तो दो होता है। एक है सर आपका octal number system. Octal number system की बात करें तो इसमें बेस जो है वो आपका आठ होता है। और एक है सर आपका हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम, इसमें आपका जो बेस होता है वो आपका सोलह होता है। इस पे हम विस्तृत चर्चा अंदर करेंगे, है ना, जब अंदर आगे चलेंगे तो इस पे विस्तृत चर्चा हम करेंगे, है ना, विस्तृत चर्चा हम करेंगे, ठीक है ना। बेसिकली हम सबसे पहले बात करेंगे सर डेसिमल नंबर सिस्टम पे। तो डेसिमल नंबर सिस्टम जो स्टार्ट होता है वो आपका सर स्टार्ट होता है सर जीरो से, है ना, जीरो से स्टार्ट होता है और जीरो, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ और नौ, अगर हम पूछा जाए, अगर आपसे पूछा जाएगा कि डेसिमल नंबर सिस्टम में कितने डिजिट का प्रयोग किया जाता है, डेसिमल नंबर सिस्टम में कितने डिजिट का प्रयोग किया जाता है, तो आप कहेंगे सर दस डिजिट का प्रयोग किया जाता है, दस डिजिट का प्रयोग किया जाता है। अब यहाँ पे डेसिमल नंबर सिस्टम में दो बातें आती है सर कि जैसे इन सभी से ये सारे के सारे डिजिट्स हैं और इन डिजिट के कॉम्बिनेशन से संख्या बनाई जाती है, इन डिजिट के कॉम्बिनेशन से आपकी संख्या बनाई जाती है। जैसे कोई भी अगर हम डिजिट को दो चार डिजिट उठाते हैं, तीन चार पाँच छह मान लो उठा दिए और ये एक नंबर तैयार हो गया हमारा three thousand four hundred fifty six, three thousand four hundred fifty six, ये एक आपका नंबर तैयार हो गया। तो यहाँ पे आपसे दो चीजें पूछी जा सकती है, एक तो आपका पूछा जाता है सर फेस वैल्यू, एक तो आपका पूछा जाता है सर फेस वैल्यू, है ना, एक आपका फेस वैल्यू पूछा जाता है और दूसरा आपका जो पूछा जाता है वो है आपका सर प्लेस वैल्यू, ठीक है ना, प्लेस वैल्यू। फेस वैल्यू की बात कर ले तो फेस वैल्यू आपका कहलाता है सर अंकित मान। क्या कहलाता है सर? अंकित मान कहलाता है, अंकित मान कहलाता है। और इसको हम लोग ऐसे भी बोलते हैं, इसको हम लोग जातीय मान भी बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं सर? जातीय मान भी बोलते हैं, ठीक है ना। और प्लेस वैल्यू की बात कर ले तो प्लेस वैल्यू मतलब क्या होता है सर? स्थानीय मान। प्लेस वैल्यू मतलब क्या होता है सर? आपका स्थानीय मान होता है। जैसे कोई भी, जैसे मान लो कि हम यहाँ पे पूछे आपसे कि सर पांच का आप बता दीजिए कि फेस वैल्यू क्या हो जाएगा, है ना, पांच का फेस वैल्यू क्या हो जाएगा, तो फेस वैल्यू स्वयं वही संख्या होती है, है ना, फेस वैल्यू जो होती है वो स्वयं वही डिजिट होता है। अगर हम ये पांच का फेस वैल्यू अगर आपसे पूछें तो पांच का फेस वैल्यू आपका क्या होगा? पांच होगा। लेकिन अगर हम पांच का प्लेस वैल्यू आपसे पूछे, पांच का प्लेस वैल्यू आपसे पूछे तो पांच का प्लेस वैल्यू क्या हो जाएगा? तो पांच गुना, पांच गुना। तो अब देखिएगा हम लोग तो ऐसे ठेठ भाषा में देखते हैं कि कौन से स्थान पे है, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, ऐसे देखते हैं। लेकिन ये जो डेसिमल नंबर सिस्टम होता है ना उसमें कहता है बेस टेन होना चाहिए, बेस टेन होना चाहिए, है ना, टेन होना चाहिए। तो यहाँ पे दस, अब यहाँ पे पहले स्थान पे तो ये आपका जीरो हो जाएगा, है ना, पहले स्थान पे है तो ये आपका क्या हो जाएगा, तो जीरो हो जाएगा। दूसरे स्थान पर है तो ये पावर कितना हो जाएगा, तो पावर कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे सर एक हो जाएगा, है ना। <clears throat> जीरो से स्टार्ट होता है, दस, दस का पावर जीरो, दस का पावर वन, दस का पावर दो, दस का पावर तीन, बेस आपका टेन का होता है और जीरो एक दो तीन चार ऐसे करके चलता है। पहले डिजिट के लिए निकालना होता है तो यहाँ पे जीरो रखते हैं, दूसरे डिजिट के लिए निकालना है तो यहाँ पे एक रखेंगे, और दस का पावर वन करते हैं तो दस, दस का पावर वन करते हैं तो दस और पांच गुना दस कितना हो जाएगा, तो अगर हम प्लेस वैल्यू की बात करें तो प्लेस वैल्यू पचास होगा। लेकिन ये जो दस का पावर वन हो, दस का पावर जीरो हो, ये चीजें समझने में थोड़ी सी दिक्कत होती है। तो ठेठ भाषा में जो हम लोग समझते हैं वो यही समझते हैं कि इकाई अंक, दहाई अंक, दहाई अंक के स्थान पे है तो पांच गुना दस कर देते हैं सीधा सीधी, पांच गुना दस कर देते हैं सीधा सीधी, ठीक है ना, पांच गुना दस कर देते हैं। तो ये मैटर है सर डेसिमल नंबर सिस्टम में फेस वैल्यू और प्लेस वैल्यू के बारे में पूछा जाएगा। <clears throat> ठीक है ना? फेस वैल्यू और प्लेस वैल्यू के आ, sir please use English word तो इंग्लिश में तो लिखे हैं मैडम इंग्लिश में तो लिखे हैं आरती जी है ना? फे, फेस वैल्यू प्लेस वैल्यू यही तो इंग्लिश में ही तो लिखे हैं है ना? इंग्लिश में ही तो लिखे हैं बाकी ज़्यादा इंग्लिश की बात करिएगा तो हमको ज़्यादा अंग्रेज़ी नहीं आता है। ज़्यादा अंग्रेज़ी हमको नहीं आता है दिस इज़ माई वे और it is highway ठीक है ना? ज़्यादा अंग्रेज़ी हमको नहीं आता है हमको यही आता है और ऐसे ही हम पढ़ाते हैं है ना? ऐसे ही हम पढ़ाते हैं ज़्यादा अंग्रेज़ी हमको नहीं आता है ठीक है? अब हम यहाँ पे बात करें सर नंबर सिस्टम में अपना जो है वो आपका है क्या सर कि वो है आपका sir classification of number. Classification of number, संख्याओं का वर्गीकरण, संख्याओं का वर्गीकरण, ठीक है ना? संख्याओं की वर्गीकरण तो संख्याओं का वर्गीकरण बेसिकली नंबर सिस्टम जो है वो आपका देखिए संख्याओं के वर्गीकरण पे देखें तो दो पार्ट में आपका डिस्ट्रीब्यूट होगा। पहला पार्ट है आपका सर रियल नंबर, एक हो जाता है सर आपका रियल नंबर और दूसरा होता है सर आपका imaginary number. Real number real number Hindi में बोला जाता है सर वास्तविक संख्या और इमेजिनरी नंबर हिंदी में बोला जाता है सर काल्पनिक संख्या, ठीक है। अब रियल नंबर को दो पार्ट में बांटते हैं, रियल नंबर को हम लोग दो पार्ट में बांटते हैं, एक तो आपका सर है आ, सर रेशनल नंबर और दूसरा है आपका सर इरेशनल नंबर। एक है आपका सर रेशनल नंबर और दूसरा है आपका इरेशनल नंबर। रेशनल नंबर मतलब क्या होता है? परिमेय संख्या, और इरेशनल मतलब होता है अपरिमेय संख्या। अब किसको क्या कहते हैं, किसको क्या कहते हैं आ, वो आगे चल के हम आ, एक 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 करके हम पॉइंट बाय पॉइंट आपका सबका सब क्लियर करेंगे, ठीक है ना, सबका सब क्लियर करेंगे। उसके बाद हम बात कर रहे हैं तो रेशनल नंबर को दो पार्ट में बांटा जाता है, एक हो जाता है इंटीजर और दूसरा हो जाता है फ्रैक्शन। इंटीजर मतलब हो गया सर पूर्णांक और फ्रैक्शन मतलब हो गया सर आपका भिन्न, फ्रैक्शन मतलब हो गया सर भिन्न। उसके बाद इंटीजर की बात कर ले तो इंटीजर को आपको दो पार्ट में बांटा, तीन पार्ट में बांट दिया गया। एक तो है सर आपका निगेटिव इंटीजर, दूसरा है सर आपका होल नंबर और तीसरा है सर नेचुरल नेचुरल नंबर, ठीक है ना, नेचुरल नंबर है ना, नेचुरल नंबर। उसके बाद हम बात कर लें सर, चाहे तो वो पॉजिटिव इंटीजर हो चाहे निगेटिव इंटीजर हो, उसको आगे चल के बांटेगा इवन ऑड, और आगे चल के बहुत सारी चीजें हैं जो हम लोग अंदर घुस के काम करेंगे, ठीक है ना, अंदर घुस के काम करेंगे। फ्रैक्शन में बात करें तो फ्रैक्शन में फ्रैक्शन को तीन पार्ट में बांटा जाता है। एक तो है सर आपका प्रॉपर फ्रैक्शन जिसको हम लोग बोलते हैं उचित भिन्न, एक है इम्प्रॉपर फ्रैक्शन जिसको बोलते हैं अनुचित भिन्न, और एक है सर आपका मिक्स्ड फ्रैक्शन जिसको हम बोलते हैं मिश्र भिन्न, है ना, जिसको हम बोलते हैं सर मिश्र भिन्न, ठीक है। चलिए अब हम सबसे पहले अब बेसिकली एकदम बिल्कुल एकदम स्टार्ट से हम करते हैं। ये जो मोटा मोटी था वो हमने आपको डिस्क्राइब किया और उसके बाद फिर अब एक एक करके हम लोग चीजों को लेके चलेंगे, है ना, एक एक करके चीजों को लेके हम लोग चलेंगे। कमेंट को ऑफ कर दीजिए सर, आप आप कमेंट्स पे फोकस मत कीजिए, आप पढ़ाई पे फोकस कर लीजिए, ठीक है ना, पढ़ाई पे फोकस कर लीजिए। कमेंट्स को हम ऑफ कर देंगे तो फिर आ, किसका क्या है समझ में आया नहीं आया तो <clears throat> ये सारी दिक्कत हो जाएगी, ठीक है ना। <clears throat> चलिए चलिए। अब यहाँ पे देखिए सर नंबर्स नंबर्स को दो पार्ट में बांटा गया सर। एक है सर आपका रियल नंबर, दूसरा है इमेजिनरी नंबर। रियल नंबर को हिंदी में बोला जाता है सर वास्तविक संख्या। रियल नंबर को हिंदी में बोलते हैं वास्तविक संख्या। क्या बोला जाता है सर? वास्तविक संख्या। क्या बोलते हैं? वास्तविक संख्या। इमेजिनरी नंबर हिंदी में बोला जाता है सर आपका काल्पनिक संख्या। क्या बोलते हैं सर? काल्पनिक संख्या। काल्पनिक संख्या बोला जाता है। ठीक है, काल्पनिक संख्या। अब हम बात करें sir real number. Real number किसको कहते हैं? तो which which denote which denote on which denote on number line which denote on number line जिसे संख्या रेखा पर नंबर लाइन है ना, नंबर लाइन जिसे संख्या रेखा पर हम लोग डिनोट कर सकते हैं, है ना, <clears throat> जिसे संख्या रेखा पर हम लोग क्या कर सकते हैं सर, डिनोट कर सकते हैं, वो आपका क्या कहलाता है सर, रियल नंबर कहलाता है। जैसे संख्या रेखा आप इस प्रकार से देखते होंगे बचपन में, यहाँ पे ज़ीरो, इधर बढ़ते थे तो एक, इधर दो, इधर तीन, इधर चार, है ना, इधर पाँच, इधर माने इस तरह से एंड सो ऑन इन्फिनिटी तक के। इधर चलिए तो ये आपका माइनस एक, इधर माइनस दो, यहाँ पे माइनस तीन और एंड सो ऑन, ठीक है। तो ये आपका क्या कहलाता है सर, ये नंबर लाइन होता है। और हम लोगों ने क्या कहा कि जिसे संख्या रेखा पर, संख्या रेखा पर डिनोट किया जा सके उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे हम लोग रियल नंबर कहते हैं, ठीक है ना। जिसको संख्या रेखा पर डिनोट किया जा सके उसको हम लोग क्या कहते हैं सर, रियल नंबर कहते हैं, वास्तविक संख्या कहलाते हैं, ठीक है ना। वहीं पे हम बात करें इमेजिनरी नंबर, तो इमेजिनरी नंबर तो इसका जस्ट अपोजिट हो जाएगा कि which can't be denote on number line, which can't be denote on number line, है ना, which can't be denote on number line, on number line, जिसे संख्या रेखा पर ना लिखा जा सके, जिसे संख्या रेखा पे <clears throat> ना लिखा जा सके वो आपका क्या कहलाता है सर, इमेजिनरी नंबर कहलाता है, ठीक है ना। <clears throat> जिसे संख्या रेखा पर ना लिखा जा सके वो आपका क्या कहलाता है सर, इमेजिनरी नंबर कहलाता है, है ना, इमेजिनरी नंबर कहलाता है, इमेजिनरी नंबर कहलाता है, जिसे संख्या रेखा पर हम लोग नहीं लिख सकते हैं वो आपका क्या हो जाता है सर, इमेजिनरी नंबर कहलाता है, है ना, इमेजिनरी नंबर कहलाता है। जैसे जैसे अगर हम बात कर लें तो जैसे अगर हम बात कर लें कि सर ये क्या हो जाएगा, अंडर रूट एक हो जाएगा, आयोटा हो जाएगा, आयोटा हो जाएगा, इस इस सबको हम क्या कर सकते हैं सर, नंबर लाइन पे नहीं लिख सकते हैं, नंबर लाइन पे नहीं लिख सकते हैं, तो वो आपका क्या कहलाता है सर, इमेजिनरी नंबर कहलाता है। क्लियर है? <clears throat> ठीक है, क्लियर है? किसी को कोई दिक्कत यहाँ तक में नहीं होना चाहिए। जी हाँ, जहाँ क्लासेस रहता है वहीं पे भी रिकॉर्डेड वीडियो भी रहती है, ठीक है। हाँ, रिकॉर्डेड आपके लास्ट डेट तक के रहेगी, टेंशन ना लीजिए।
माइनस तीन रियल नंबर है, जी हाँ माइनस तीन रियल नंबर है, माइनस तीन रियल नंबर है। हाँ ये सॉरी सॉरी सॉरी, यहाँ पे देखिए गलती कर दी है हम, यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक कर गए। मिस्टेक ये है कि अंडर रूट माइनस वन होगा, है ना, आयोटा अंडर रूट माइनस तीन होगा, अंडर रूट माइनस पाँच होगा। ये सारे के सारे आपके क्या है, इमेजिनरी हैं। ये सारे के सारे क्या हैं, इमेजिनरी हैं। जी। रियल नंबर पॉजिटिव निगेटिव दोनों हो सकते हैं, रूट में नहीं होना चाहिए जी। अंडर रूट माइनस तीन जो है वो आपका इमेजिनरी नंबर है। टोटल इमेजिनरी नंबर कितने हैं, तो जो इमेजिनरी नंबर कितने हैं, तो कल्पना, काल्पनिक संख्या और काल्पनिक संख्या तो आप कल्पनाओं में देखिए दुनिया भर के हैं, है ना, इन्फिनिटी तो है वो, है ना, उसकी कोई और छोर नहीं है, ठीक है। रूट में पॉजिटिव हो गया तो अंडर रूट जैसे मान लो चार लिख दोगे तो ये आपका रियल हो जाएगा, ये आपका क्या हो जाएगा, रियल हो जाएगा। पाई क्या होता है, पाई आपका रियल नंबर है। अगर हम अभी यहीं पे देखें तो पाई आपका क्या है सर, रियल नंबर है, पाई आपका रियल नंबर है। और आगे घुसते हैं बाबू, और आगे घुसते हैं। अभी दो पार्ट में करिएगा तो दो ही चीजें हैं, या तो रियल या तो imaginary. Under root negative numbers are imaginary, हाँ जी हाँ जी आप कह सकते हैं सुशील जी। रूट थ्री अगर हम लोग लिखते हैं तो रूट थ्री, तो रूट थ्री आपका रियल में जाएगा, लेकिन वही आप, आप अंडर रूट माइनस तीन कर देते हो तो ये इमेजिनरी हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे हम बात करें सर तो रियल नंबर, रियल नंबर मतलब वास्तविक संख्या, और वास्तविक संख्या को हम लोग क्या करेंगे सर, दो पार्ट में बांटेंगे। वास्तविक संख्या को हम लोग क्या करेंगे सर, दो पार्ट में बांटेंगे। तो एक हो जाएगा आपका सर रेशनल, एक हो जाएगा रेशनल जिसको बोलते हैं सर परिमेय संख्या, जिसको हम लोग बोलते हैं सर परिमेय संख्या। क्या बोला जाता है सर, परिमेय संख्या, ठीक है। और एक हो जाता है सर इरेशनल, हिंदी में बोलते हैं इसको सर अपरिमेय संख्या, हिंदी में बोलते हैं अपरिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या हिंदी में बोला जाता है सर अपरिमेय संख्या, ठीक है। रेशनल मतलब परिमेय संख्या, परिमेय संख्या मतलब आ, ये अगर बात कर लें तो which can be, which can be, which can be written, which can be written in form of, in form of, in form of P by Q, which can be written in form of P by Q, whereas Whereas q not equal to zero, q not equal to zero is called rational number, ठीक है। कहता है कि सर जिसे पी बाई क्यू के रूप में आ, लिखा जा सके, है ना, जिसे पी बाई क्यू के रूप में लिखा जा सके वो आपका क्या कहलाता है सर, वो आपका क्या कहलाता है सर, रेशनल कहलाता है, परिमेय कहलाता है। वो आपका क्या कहलाता है श्रीमान, तो परिमेय कहलाता है, ठीक है ना। तो जिसे पी बाई क्यू के रूप में लिख सकते हैं वो आपका क्या होता है सर, रेशनल होता है। जैसे जैसे अगर हम बात कर ले एग्जाम्पल के तौर पे बात कर ले तो एग्जाम्पल हो जाएगा आ, तीन बटा पाँच हो गया, चार बटा सात हो गया, अंडर रूट सोलह हो गया, जैसे आपका हो जाएगा नौ बटा दो हो गया, जैसे आपका सर हो गया माइनस पाँच बटा सात हो गया, जो, जो भी हो माइनस तीन बटा एक हो गया, माने पाँच हो गया, जो भी लिखिए आप, ठीक है ना। तो जिसे पी बाई क्यू के रूप में हम लोग लिख सकते हैं वो आपका क्या हो गया सर, तो वो आपका सर परिमेय संख्या हो गया, बाईस बटा सात हो गया, ठीक है। ये सारे के सारे क्या है सर, तो ये सारे के सारे आपके क्या हैं, तो ये सारे के सारे आपके क्या है सर, रेशनल नंबर है, परिमेय संख्या है, ठीक है ना। <clears throat> ठीक है ना। तो which can be written in the form of p by q, p by q is called rational number. Condition है q where h q not equal to zero, q आपका जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, q आपका जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, ठीक है ना, q आपका जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, ठीक है। वहीं पे हम बात कर ले इरेशनल, इरेशनल की अगर हम बात कर ले तो इरेशनल अगर हम बात कर ले तो आप कह सकते हैं कि which, which can, which can't be written in, can't be written, can't be written in form of, in form of p by q, which can be written in form of p by q, जिसे p by q के रूप में ना लिखा जा सके, जिसे p बटा q के रूप में ना लिखा जा सके वो आपका क्या कहलाता है, है ना, वो आपका क्या कहलाता है, वो आपका क्या कहलाता है सर, इरेशनल कहलाता है। वो आपका क्या कहलाता है, इरेशनल, मतलब अपरिमेय, है ना। वो आपका क्या कहलाता है सर, अपरिमेय संख्या कहलाता है। जैसे जिसे पी बाई क्यू के रूप में ना लिख सकते हैं वो हमारा क्या होता है सर, इरेशनल होता है। बात आ रही है समझ में? वो आपका क्या होता है सर, इरेशनल होता है। जैसे अगर हम बात कर ले, जैसे अगर हम बात कर ले तो आप कह सकते हैं, जैसे अगर हम बात कर लें तो ये आपका हो गया सर पाई, पाई सबसे पहले हम पाई की बात कर ले तो पाई हो गया, जैसे हो गया अंडर रूट तीन हो गया, जैसे अंडर रूट आपका पांच हो गया, ठीक है। ये सारे के सारे आपके क्या है सर, तो इरेशनल है। ये सारे के सारे आपके क्या है सर, इरेशनल नंबर है, अपरिमेय संख्या है। ये सारे के सारे क्या है, अपरिमेय संख्या है। क्लियर? अब बताइए किसी को कोई दिक्कत?
अरे भाई मेरे, आप कोई कहते हो कि हिंदी में समझा दो, कोई कहते हो इंग्लिश में बोलो, अब हम क्या करें, हम तो फिर फिर हम ना हिंदी पढ़ाएँगे ना अंग्रेजी पढ़ाएँगे, आज वो प्योर मगही पर, तो फिर कमी की समझ में ना आ ले गुरुजी, ठीक है। तो अब, अब हिंदी इंग्लिश करिएगा, कोई करे हिंदी कर लीजिए, कोई करे इंग्लिश कर लीजिए, ठीक है। तो हमको तो भाई दिक्कत है, फिर हम ना तो हम हिंदी करेंगे ना अंग्रेजी करेंगे, प्योर आ जाएँगे मगही भोजपुरी पर, फिर कहिएगा कि सर ऐसे करते हैं। रूट सोलह रेशनल कैसे? अरे बकलोल, तो रूट सोलह करेंगे तो रूट सोलह की वैल्यू कितनी आएगी, तो चार आएगी, और चार को हम लोग चार बटा एक ना लिख सकते हैं। हद बकलोली वाला बात कर रहे हैं, टीचर बनिएगा, ठीक है। पाई का मान बाईस बटा सात होता है, एकता जी कहाँ पढ़े हैं? पाई का मान बाईस बटा सात नहीं होता है। पाई का मान, अब पाई का मान बाईस बटा सात नहीं होता है। पाई का मान जो बाईस बटा सात जो लेते हैं, ये अप्रॉक्स वैल्यू होती है। ये क्या होती है सर? अप्रॉक्स वैल्यू होती है, है ना। पाई का मान बाईस बटा सात होता नहीं है, ये अप्रॉक्स में हम लोग लेते हैं पाई का मान बाईस बटा सात। पाई का मान लेके चलिएगा तो तीन दशमलव चार एक चार और उसको लेते चल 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 जाइएगा तो वो चलते चल जाएगा, रुकेगा नहीं। वो रुकेगा नहीं तो वो आपका क्या हो जाएगा, तो वो आपका रुकेगा ही नहीं, तो वो उसको आप फ्रैक्शन में बदल नहीं पाओगे। आप फ्रैक्शन में बदल नहीं पाओगे तो वो आपका क्या हो जाएगा, तो वो आपका क्या हो जाएगा, इरेशनल हो जाएगा, ठीक है। उसी तरह से आप कहिए कि रूट तीन की बात कर ले तो रूट तीन का जो मान निकालिएगा तो मोटा मोटी हम लोग दशमलव के तीन स्थान तक एक दशमलव सात तीन दो याद रखते हैं, जबकि पूरा का पूरा अगर उसको रगड़ा जाए तो कभी वो अंत नहीं होगा, कभी वो अंत नहीं होगा, रुकेगा ही नहीं, तो वो आपका क्या हो जाएगा, रुकेगा ही नहीं तो आप उसको फ्रैक्शन में बदल नहीं पाओगे, अब फ्रैक्शन में बदल नहीं पाओगे तो वो आपका इरेशनल बन जाएगा। रूट तीन रियल नंबर में कैसे आया, तो रियल नंबर में आएगा, क्यों नहीं आएगा, रूट तीन रियल नंबर में आ ही जाएगा, ठीक है। चलिए आगे हम बात कर ले सर, तो आगे हम बात कर लें तो डेसिमल नंबर, डेसिमल नंबर मतलब होता है सर दशमलव संख्या। क्या कहलाता है सर ये? दशमलव संख्या, दशमलव संख्या, ठीक है ना। ये क्या कहलाता है सर, तो दशमलव संख्या कहलाती है। और दशमलव संख्या को सर हम लोग तीन पार्ट में बांटते हैं। दशमलव संख्या को सर हम लोग तीन पार्ट में बांटते हैं, ठीक है ना, तीन पार्ट में बांटते हैं। एक हो जाता है सर टर्मिनेटिंग, दूसरा होता है नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग डेसिमल, और तीसरा होता है non terminating non repeating decimal. तीसरा होता है non terminating non repeating decimal, ठीक है ना। <clears throat> चलिए, अब यहाँ पे टर्मिनेटिंग की बात कर ले तो टर्मिनेटिंग मतलब क्या होता है सर? टर्मिनेटिंग की अगर हम बात कर लें तो टर्मिनेटिंग को बोलते हैं सर हम लोग शांत दशमलव। क्या बोलते हैं हम लोग सर? शांत दशमलव, ठीक है ना, शांत दशमलव। टर्मिनेटिंग को हम लोग क्या बोलते हैं सर? शांत दशमलव, है ना, शांत, ये आपका शांत होता है, ये शांत होता है। जैसे अगर हम बात कर ले तो सर ये 0.5 हो गया, है ना, 0.36 हो गया, ठीक है। तो ये आपका क्या है कि कुछ हद तक जाके ये आपका क्या हो रहा है सर, रुक जा रहा है। 0.13 हो गया, तो ये क्या है सर, कुछ हद तक जाके ये क्या हो जा रहा है सर, रुक जा रहा है। तो ये आपका क्या है सर, शांत दशमलव है। एक है sir non terminating repeating decimal, non terminating repeating decimal. तो ये क्या होता है सर, अशांत पुनरावृत्ति। इसको हिंदी में बात करें तो इसको बोला जाता है सर अशांत, अशांत पुनरावृत्ति दशमलव, अशांत पुनरावृत्ति दशमलव, अशांत पुनरावृत्ति दशमलव, अशांत पुनरावृत्ति दशमलव। <clears throat> क्या हो जाएगा सर, अशांत पुनरावृत्ति दशमलव, ठीक है ना, <clears throat> अशांत पुनरावृत्ति दशमलव, non terminating repeating decimal, non terminating repeating decimal मतलब अशांत पुनरावृत्ति दशमलव, ठीक है ना, अशांत पुनरावृत्ति दशमलव। जैसे कहने का मतलब है कि सर 0.3333 ऐसे चल रहा है, तो ये क्या हो जाता है सर, अशांत पुनरावृत्ति। ये अशांत है मतलब ये रुकेगा नहीं, ये चलते चलेगा और क्या करेगा सर, रिपीट करेगा, रिपीटिंग चलेगा। ये क्या चलेगा सर, रिपीटिंग चलेगा। तो ये आपका क्या कहलाएगा, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग। अब इसको अगर हम लोग देखें तो इसको 0.3333, तो इसी को हम लोग क्या लिखते हैं सर, तो 0.3 पर रेकरिंग, 0.3 पर रेकरिंग। तो आप कह सकते हैं कि जितने भी रेकरिंग डेसिमल हैं वो सारे के सारे क्या है, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग है, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग है, ठीक है ना। जैसे हम लोग लिखते हैं 0.27 27 27, तो इस तरह से ये जो चीजें चलती है वो आपका क्या कहलाता है sir, non terminating repeating decimal, non terminating repeating decimal, है ना। इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, अब जैसे इसको कन्वर्जन की बात कर लें तो 0.3 पर एकरिंग है तो इसको कन्वर्ट करिएगा तो ये आपका हो जाएगा सर तीन बटा नौ। Zero point two seven two seven यानी कहने का मतलब हो गया कि सर 0.27 पर एकरिंग है, इसको कन्वर्ट करने की बात कर ले तो ये आपका हो जाएगा two seven divided by nine nine, है ना। तो ये आपका क्या हो गया sir, non terminating repeating. Non terminate मतलब रुकेगा नहीं, नॉन टर्मिनेट कहने का मतलब है कि रुकेगा नहीं, टर्मिनेट नहीं होगा। और रिपीटिंग डेसिमल मतलब एक पैटर्न फॉलो करते हुए वो रिपीट होते जाएगा, एक पैटर्न फॉलो करते हुए, है ना, रिपीट होते चलेगा, वो आपका क्या कहलाएगा sir, non terminating repeating decimal, ठीक है। अब यहाँ पे हम बात कर ले तीसरा जो है वो है आपका sir non terminating non repeating, non terminating non repeating. तो आप इसको कह सकते हैं एकदम ठेठ भाषा में अगर हम बात कर लें तो इसको बोलेंगे सर अशांत, अशांत बिना पुनरावृत्ति के, आप ऐसे कह सकते हैं एकदम ठेठ भाषा में लिख लीजिए तो अशांत बिना पुनरावृत्ति दशमलव, है ना, बिना पुनरावृत्ति या अनावृत्ति आप कह सकते हैं ना, अनावृत्ति ये सही रहता, बिना पुनरावृत्ति दशमलव, ठीक है ना, बिना पुनरावृत्ति दशमलव या अनावर्ती दशमलव आप कह सकते हैं, ठीक है ना। <clears throat> चलिए अब डिवाइडेड बाई नाइन क्यों लिखे हैं, डिवाइडेड बाई 99 क्यों लिखे हैं, जब आपको हम रेकरिंग डेसिमल पढ़ाएँगे तो वहाँ पे हम बताएँगे कि नौ से भागा क्यों दिए हैं, है ना, वो सारी चीजें आगे चलेगी। अभी हम लोग मोटा मोटी चीजों को समझ रहे हैं कि किसको क्या कहते हैं, है ना, क्यों नौ से भाग दिए, क्यों निन्यानवे लिख दिए बट्टा में, है ना, वो सारी चीजें हम लोग आगे लेके चलेंगे, ठीक है ना। <clears throat> चलिए अब यहाँ पे ये अशांत पुनरावृत्ति, तो अशांत पुनरावृत्ति कहने का मतलब हो गया कि अशांत पुनरावृत्ति मतलब हो गया सर पाई। पाई पाई का जब हम मान निकालते हैं तो पाई का मान जब निकालिएगा तो तीन दशमलव चार एक चार जो ये चीजें होती है वो आपका सर एक आ, मतलब कि रुकेगा नहीं ये, और ना ही किसी पैटर्न को ये फॉलो करेगा, ना ही ये रिपीटेशन में किसी पैटर्न को मतलब जब चलते चलेगा तो ये किसी भी पैटर्न को फॉलो नहीं करेगा, मतलब ये नॉन रिपीटिंग रहेगा। तो ये हो गया सर पाई। उसी तरह से हम बात कर लें तो ये हो जाएगा सर अंडर रूट तीन, अंडर रूट तीन, अंडर रूट तीन, तो ये भी किसी पैटर्न को फॉलो नहीं करेगा। अंडर रूट तीन तो ये भी किसी पैटर्न को आपका फॉलो नहीं करेगा। वैसे ही आप कह सकते हैं अंडर रूट पांच, अंडर रूट पांच, या फिर आप कहिए तो जीरो पॉइंट एक दो तीन पांच चार दो एक सात पांच, इस तरह से ये किसी भी नियम को फॉलो नहीं कर रहा है। मतलब एक तो ये शांत नहीं है और दूसरा ना तो ये किसी नियम को फॉलो करेगा। तो ये आपका क्या कहलाएगा सर, ये आपका कहलाएगा non terminating non repeating decimal, है ना, non terminating non non terminating non repeating decimal, ठीक है, non terminating non repeating decimal, clear है। चलिए, <clears throat> है ना, non terminating non repeating decimal, clear है, किसी को कोई दिक्कत यहाँ तक में नहीं होना चाहिए, है ना। अब यहाँ पे हम बात कर ले, अब हम यहाँ पे बात कर ले तो यहाँ पे आप जो देख रहे हैं टर्मिनेटिंग और यहाँ पे जो देख रहे हैं नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग डेसिमल, अगर हम इन दोनों को देखा जाए तो ये दोनों आपको, इन दोनों को हम कहेंगे क्या, तो सर इन दोनों को कहेंगे रेशनल नंबर। इन दोनों को कह देंगे क्या सर, तो इन दोनों को कह सकते हैं हम लोग सर रेशनल नंबर। वहीं पे ये non terminating non repeating decimal है तो ये आपका क्या हो जाएगा सर, ये हो जाएगा सर आपका इरेशनल नंबर। ये क्या हो जाएगा, इरेशनल नंबर, इरेशनल नंबर, ये क्या हो जाएगा सर, इरेशनल नंबर हो जाएगा, <clears throat> ठीक है ना। ये आपका क्या हो जाएगा सर, इरेशनल नंबर हो जाएगा, ठीक है ना, इरेशनल नंबर हो जाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पे हम बात कर ले सर इंटीजर को। इंटीजर, इंटीजर मतलब क्या होता है, इंटीजर मतलब होता है सर पूर्णांक। इंटीजर मतलब होता है सर आपका पूर्णांक, है ना, पूर्णांक, हिंदी में बोलते हैं सर पूर्णांक। अब इंटीजर को बेसिकली दो भाग में बांटेंगे हम लोग। इंटीजर को बेसिकली हम लोग सर दो भाग में बांटेंगे, एक तो है सर आपका इवन नंबर और दूसरा है सर आपका ऑड नंबर। एक है आपका सर इवन नंबर और दूसरा है अपना sir odd number. Even number Hindi में बोलते हैं हम लोग सर सम संख्या, हिंदी में हम लोग बोलते हैं सर सम संख्या।
ठीक है ना। और odd number, odd number Hindi में हम लोग बोलते हैं क्या सर? तो विषम संख्या। हिंदी में हम लोग क्या बोलते हैं सर? विषम संख्या, ठीक है। हिंदी में हम लोग क्या बोलते हैं श्रीमान? विषम संख्या बोलते हैं, ठीक है। इवन नंबर सम संख्या, सम संख्या मतलब which is exactly divisible by, which is exactly divisible by, exactly divisible by two, which is exactly divisible by two, which is exactly divisible by two, that is called even number. वह संख्या आपकी क्या कहलाती है? सम संख्या कहलाती है। मतलब कहें कि सर जो संख्या दो से पूर्णतः डिविजिबल हो, जो संख्या दो से पूर्णतः डिविजिबल हो, वो आपका क्या कहलाता है सर? वो आपका क्या कहलाता है? तो वो आपका क्या कहलाता है सर? सम संख्या कहलाता है, है ना। वो आपका क्या कहलाता है साहब? सम संख्या कहलाता है। जितने भी इवन नंबर होते हैं वो टू एन के फॉर्मेट में होते हैं। जितने भी इवन नंबर हैं वो सारे के सारे क्या होते हैं सर? टू एन के फॉर्मेट में होते हैं। जितने भी इवन नंबर होते हैं वो सारे के सारे टू एन के क्या होते हैं सर? फॉर्मेट में होते हैं। अब एन का मान आप कुछ भी रखिए, जो भी आपको मिलेगा वो आपको क्या मिलेगा सर? तो इवन नंबर मिलेगा। एन का मान आप कुछ भी रखिए, जीरो एक दो तीन चार माइनस एक दो तीन चार कुछ भी रखिए, वो सारे के सारे आपको क्या मिलेंगे? तो वो सारे के सारे आपको क्या मिलेंगे? आ, <clears throat> वो सारे के सारे आपको क्या मिलेंगे? इवन नंबर मिलेंगे, ठीक है ना। एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम बात करें, एग्जाम्पल के तौर पे, तो एग्जाम्पल आपका हो जाएगा, एग्जाम्पल हो जाएगा कि माइनस इन्फिनिटी से माइनस अगर हम बात कर ले तो इस प्रकार से आप एग्जाम्पल ले लीजिए कि सर माइनस आठ माइनस छः माइनस चार माइनस दो, है ना, जीरो, फिर आपका दो, फिर चार, फिर छः, फिर आठ, इस तरह से ये सारे के सारे क्या हैं? तो ये सारे के सारे आपके इवन नंबर हैं। ये सारे के सारे आपके क्या हैं सर? तो इवन नंबर हैं। ये सारे के सारे आपकी क्या कहलाती है सर? तो सम संख्या कहलाती है। ये सारा का सारा आपका क्या कहलाता है? सम संख्या। एन बराबर जीरो भी रख के देख सकते हो सर। एन बराबर जीरो रखोगे तो दो गुना जीरो जीरो हो जाएगा और जीरो आपका क्या है सर? इवन नंबर है। जीरो आपका क्या है सर? इवन नंबर है। <clears throat> चलिए वहीं पे ऑड नंबर की बात कर ले, ऑड नंबर, तो ऑड नंबर कह सकते हैं कि बीच, बीच <clears throat> मतलब आप कह सकते हैं कि जो दो से पूर्णतः डिविजिबल ना हो, which can't be divisible, which which can't be exactly divisible by, exactly divisible by two, which can't be exactly divisible by two, uh, that called is uh, odd number. जो संख्या दो से विभाजित ना हो, है ना, जो जो संख्या दो से पूर्णतः विभाजित ना हो वो आपका क्या कहलाता है सर? ऑड नंबर कहलाता है, विषम संख्या कहलाता है। जो संख्या दो से पूर्णतः विभाजित ना हो वो आपका क्या कहलाता है सर? ऑड नंबर कहलाता है। जितने भी ऑड नंबर होते हैं, जितने भी आपके ऑड नंबर होते हैं वो आपका क्या होता है सर? तो two n plus minus one, two n plus minus one के फॉर्मेट पे होते हैं।
जितने भी आपके ऑड नंबर होते हैं वो आपका two n plus minus one के फॉर्मेट पर होते हैं, ठीक है ना। जितने भी इवन नंबर होते हैं वो सॉरी जितने भी ऑड नंबर होते हैं वो आपका two n plus minus one के फॉर्मेट पर होते हैं, ठीक है ना, ध्यान दीजिएगा। अब n का मान आप कुछ भी रखिए, आपको इस फॉर्मेट पे अब जब जाके n का मान आप कुछ भी पुट करिएगा तो वो आपका क्या देगा सर, ऑड नंबर देगा। वो आपका क्या देगा सर, ऑड नंबर देगा। एग्जाम्पल के तौर पे हम बात करें तो एग्जाम्पल के तौर पे तो आप कहेंगे माइनस सात, माइनस पांच, माइनस तीन, माइनस दो, <clears throat> सॉरी माइनस एक, फिर आपका एक, उसके बाद तीन, उसके बाद पांच, उसके बाद सात, इसी तरह से डॉट डॉट डॉट। ये सारे के सारे क्या है सर, आपके विषम संख्या है, ठीक है ना। <clears throat> ये सारे के सारे आपके क्या है साहब, तो विषम संख्या है। ये सारे के सारे विषम संख्या है। बोलिए क्लियर है यहाँ तक के? <clears throat> क्लियर है यहाँ तक के? बोलिए क्लियर है सभी लोगों का, यस या नो? आप जीरो रख लो भैया जी, जीरो रख लो तो दो गुना जीरो, प्लस वन करोगे तो एक आएगा, माइनस वन करोगे तो माइनस एक आएगा, सारे के सारे ऑड हैं, सारे के सारे ऑड हैं। यस, चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं साहब, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अगले मुद्दे पे हम लोग बात करें तो अगला मुद्दा है sir natural number. Natural number की बात कर ले तो नेचुरल नंबर को हिंदी में बोला जाता है सर प्राकृत संख्या। क्या बोलते हैं सर? तो हम लोग कहते हैं सर प्राकृत संख्या, है ना। नेचुरल नंबर मतलब प्राकृत संख्या। तो नेचुरल नंबर क्या कहलाता है सर कि एक से स्टार्ट, एक से स्टार्ट, एक से स्टार्ट सभी पॉजिटिव संख्या, है ना, सभी पॉजिटिव नंबर, सभी पॉजिटिव नंबर, पॉजिटिव नंबर मतलब धनात्मक संख्या, एक से स्टार्ट सभी पॉजिटिव नंबर प्राकृत संख्या कहलाती है। क्या कहलाती है? प्राकृत संख्या होती है, प्राकृत संख्या कहलाती है। मतलब एक से स्टार्ट होनी चाहिए, है ना, एक से स्टार्ट होनी चाहिए और सभी पॉजिटिव नंबर, सारे के सारे पॉजिटिव नंबर आपके क्या होते हैं सर, तो नेचुरल होते हैं। <clears throat> Zero is only even not odd, हाँ ज़ीरो is only even, जय सही पकड़े हैं आप रंजना जी, है ना। Zero is only even, zero जो है वो आपका क्या है सर, सम संख्या है, ठीक है, ठीक है ना। चलिए तो एक से स्टार्ट सभी पॉजिटिव नंबर, सभी धनात्मक संख्याएं आपकी क्या कहलाती है सर, प्राकृत संख्या कहलाती है। एग्जाम्पल तो आप देखिए क्लियर है, एक से स्टार्ट सभी धनात्मक संख्या, तो आपका क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा, दो हो जाएगा, तीन हो जाएगा, चार हो जाएगा, इस तरह से चलते चल जाए तो ये इन्फिनिटी तक के, ठीक है। तो ये सारे के सारे आपके क्या है सर, तो ये आपके सारे के सारे क्या है, नेचुरल नंबर। बचपन में हम लोग ये भी पढ़ते थे कि गिनती की जाने वाली सभी संख्याएं क्या कहलाती है, प्राकृत संख्या कहलाती है। ऐसे भी हम लोग पढ़ते थे, counting numbers are called natural number, ठीक है ना, counting numbers are called natural number, ठीक है। अब दूसरा है सर आपका होल नंबर। होल नंबर की बात कर ले तो होल नंबर मतलब क्या कहलाता है सर, पूर्ण संख्या। होल नंबर मतलब क्या कहते हैं सर, पूर्ण संख्या। मतलब क्या कहता है कि सर प्राकृत संख्या के समूह में, प्राकृत संख्या के, प्राकृत संख्या के समूह में, प्राकृत संख्या के समूह में, प्राकृत संख्या के समूह में ज़ीरो को शामिल करने से, ज़ीरो को शामिल किया जाए, ज़ीरो को शामिल करने से बनी संख्या बनी संख्या आपकी क्या कहलाती है? बनी संख्या आपकी क्या कहलाती है सर? पूर्ण संख्या। ये सब बचपन में पढ़े हैं हम लोग। बनी संख्या क्या कहलाती है सर? होल नंबर कहलाती है। बनी संख्या आपकी क्या कहलाती है? होल नंबर कहलाती है। ठीक है ना? प्राकृत संख्या के समूह में ज़ीरो को जब शामिल किया जाता है तो वो आपका क्या बन जाता है सर? पूर्ण वर्ग संख्या हो जाता है। ठीक है ना? पूर्ण वर्ग संख्या बन जाता है। ठीक है ना? <clears throat> चलिए, तो जैसे एग्जाम्पल के तौर पे बात कर ले तो एग्जाम्पल के तौर पे आपका हो जाएगा ज़ीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, इस तरह से। ठीक है ना? ये इस तरह से ये सारे के सारे आपके क्या हुए हैं सर? तो होल नंबर है। मतलब यहाँ से हम ये चीज कह सकते हैं कि सर जितने भी प्राकृत संख्या होती है, जितनी भी नेचुरल नंबर होती है, वो सारी की सारी क्या होती है सर? होल नंबर होती है। ठीक है, अगर कोई आपसे पूछ दे कि क्या सभी प्राकृत संख्या, सभी नेचुरल नंबर होल नंबर होती है, तो यस होती है, यस होती है। ठीक है ना? वहीं पे कोई इसका अपोजिट आपसे पूछ दे कि क्या सभी होल नंबर, सभी पूर्ण संख्या प्राकृत होती है, आप कहेंगे नहीं। क्यों? क्योंकि सर ज़ीरो, ज़ीरो क्या है सर? ज़ीरो प्राकृत संख्या नहीं है। क्यों नहीं है? प्राकृत संख्या किसको कहते हैं? तो प्राकृत संख्या एक से स्टार्ट होती है और सारे के सारे पॉजिटिव होती है। तो ज़ीरो जो है, zero is neither positive nor negative. Zero जो है वो ना तो धनात्मक है और ना ही ऋणात्मक है। ठीक है ना? तो ये दोनों पॉइंट आप लोग ध्यान रखिएगा, <clears throat> है ना? <clears throat> ये दोनों पॉइंट आप लोग ध्यान रखिएगा। देखिए पढ़ाई पे फोकस करिए तो ठीक है, है ना? पढ़ाई पे फोकस करिए तो ठीक है, अदरवाइज फिर आप लोग जो इधर उधर क्लास नहीं शो कर रहा है, कौन सा क्लास नहीं शो कर रहा है, अरे सारी की सारी क्लासेस शो कर रही है, मैं अभी चेक करके आया हूँ, ठीक है ना? ऑल क्लासेस are showing, ठीक है ना? सारी क्लासेस आपकी शो कर रही है, ठीक है ना? <clears throat> तो ये सारी चीज आप लोग ध्यान दीजिए, आप लोग पढ़ाई पे फोकस करिए, कंटेंट पे फोकस करिए, ठीक है ना? इधर उधर की बातों में रहिएगा कि रीजनिंग के क्लास में तुम नहीं दिखी, रीजनिंग के क्लास में आप नहीं दिखे, ये सारी चक्कर चक्कर में पड़िएगा तो पड़ जाइएगा चक्कर में, ठीक है ना? और ये आपके पास सुनहरा मौका है, है ना? सुनहरा मौका है शिक्षक बनने का। इसके बाद हमारी सरकार आपको वैकेंसी निकाल के नहीं देगी, हमारी सरकार वैकेंसी निकाल के नहीं देगी, ये बात आप भली भांति समझिएगा। और ये अच्छा खासा मौका है, है ना? पैसा दे के बैठे हैं आप लोग तो थोड़ा सा सीरियस होके चलिए, थोड़ा सा सीरियस होके चलिए। क्लास का टाइम टेबल कहाँ है टाइम टेबल कहाँ है? टाइम टेबल तो पहले चार दिन से हम लोग मीट मीट द टीम कर रहे हैं। हद बकलोली वाला काम करते हो, चार दिन से मीट द टीम कर रहे हैं, करे शिक्षक बनेंगे, है ना? क्लास टाइम टेबल क्लियर है। सुबह आठ बजे करंट अफेयर, नौ बजे हिंदी, दस बजे आपका इंग्लिश, फिर रात में आठ बजे रीजनिंग, रात में नौ बजे से मैथ, फिर दस से बारह में आपका जीके जीएस, ठीक है ना? चलिए क्वेश्चन बताइए ना कि कितने आएँगे मैथ्स के। तो जब अतुल जी क्लियर नहीं किए हैं तो चंदन बाबा कहाँ से क्लियर कर देंगे? अगर हम जान ही जानते हैं कहा गज गजबे हैं। अरे अतुल प्रसाद जी कहीं पे भी लिखे हैं, कहीं पे भी नोटिफिकेशन में लिखल है कि मैथ के कितना क्वेश्चन आवेगा, लिखल है। अतुल प्रसाद जी बोले हैं कि मैथ के कितना क्वेश्चन आवेगा, तो हम अगम जान ही जाना है, भविष्यवाणी बाबा हैं हम, गजबे करता है। अब अब बोलेंगे तो कहेगा कि बड़ा ऐठल मास्टर है, बोलेंगे तो कहेगा कि बड़ा ऐठल मास्टर है। अरे समझदार हैं, बीएड कैले हैं, है ना, ग्रेजुएट हैं, जब वहां पे लिख लेना है तो हम अगम जान ही जाना है जी। गजबे अनुमान से कुछ बताइए, अनुमान से हम तोरा कह देबो कि सबे मैथे अतौ, तब तू मान लेमी। अनुमान अनुमान में कुछ कहे, अनुमान में कहो कि सबे मैथे अतौ तो तू मान लेवा, गजबे करता है। ठीक है, गजबे एकदम बतिया हम पढ़ले पर फोकस कीजिए ना, कितनो मैथ आवे धर के रगड़ देंगे, कितनो मैथ आवे धर के रगड़ देंगे, ठीक है ना, तो उतना टेंशन नहीं लीजिए। प्राइम नंबर, प्राइम नंबर किसको कहते हैं? प्राइम नंबर को हिंदी में बोला जाता है सर अभाज्य संख्या। यहाँ जो पढ़ा रहे हैं उसको समझिए, यहाँ दिमाग फिर जाएगा अभी आपको इस पर सवाल जब घूमने लगेगा तो। अभी आप जितनी आसानी से ले रहे हैं ना उतना आसान नहीं है चीजें, है ना, उतनी आसान नहीं है जितनी आसानी से ये सारी चीजें रगड़ रगड़ के निकल रहा है ना आगे। जब इस पे क्वेश्चन आएगा ना दिमाग झंझन आ जाएगा। तो पढ़ा रहे हैं तो वहां फोकसे नहीं है, ठीक है। आप कहेंगे कि गुरुजी डांटते हैं, अरे फोकस कीजिए पढ़ाई पे, कितना क्वेश्चन आवेगा नहीं आवेगा, सौ गो आवेगा तो का छूट जाएगा, एक गो छूट जाएगा, मजाल है सवाल का, गजबे करते हैं। तो अभाज्य संख्या क्या कहते हैं इसको हिंदी में सर? तो अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या। प्राइम नंबर किसको कहते हैं सर? तो जो एक और सेल्फ के अलावा किसी और से ना कटे, एक और सेल्फ के अलावा किसी और से ना कटे, वो आपका क्या कहलाता है सर? तो वो आपका क्या कहलाता है? प्राइम नंबर कहलाता है। बुरा लगा होगा हमारी बात बाबू, लेकिन क्या है बाबू, अब क्या ही कीजिएगा, आप लोग मजबूर कर देते हैं हमको, ठीक है। एक दो सवाल रहे तब ना, आप लोग मजबूर कर देते हैं, <clears throat> ठीक है।
कहता है कि सर जो एक और सेल्फ के अलावा किसी और से डिविजिबल ना हो, वो आपका क्या कहलाता है सर? प्राइम नंबर कहलाता है, अभाज्य संख्या कहलाता है। अब अंग्रेजी में लिखना है तो which which can divide one and itself, which can divide only one and itself, है ना। मतलब आप कह सकते हैं कि which have only and only two factor, जिसका केवल और केवल दो फैक्टर हो, जिसका केवल और केवल दो फैक्टर हो। आप हिंदी में कह सकते हैं कि जिसका जिसका केवल और केवल, केवल और केवल, है ना, केवल और केवल दो फैक्टर हो, केवल और केवल दो फैक्टर हो, वो आपका क्या कहलाता है सर? वो आपका क्या कहलाता है सर? वो आपका क्या कहलाता है? प्राइम नंबर कहलाता है। वो आपका क्या कहलाता है? प्राइम नंबर कहलाता है। मतलब जिसके चाहने वालों की संख्या केवल और केवल दो हो, है ना, जिसके चाहने वालों की संख्या केवल और केवल दो हो, है ना, वो आपका क्या होता है सर? तो प्राइम नंबर होता है। जैसे आप जो कोड लगाते हैं बाई तीन सौ सत्रह, है ना, बाई तीन सौ सत्रह। अब ये देखिए तीन सौ सत्रह, ये जो तीन सौ सत्रह है ये बड़ा यूनिक कोड है, है ना, ये बड़ा यूनिक नंबर है जिसको आपके और हमारे अलावा कोई इस्तेमाल नहीं कर सकता है, ठीक है। काहे तो 317 क्या है सर? तो प्राइम नंबर है। 317 क्या है? प्राइम नंबर है। गौर करिएगा, 317 क्या है? तो प्राइम नंबर है, ठीक है। 317 के डिजिट को जोड़िए, सात एक आठ तीन ग्यारह, तो ग्यारह, ये भी क्या है सर? प्राइम नंबर है। ये भी क्या है सर? प्राइम नंबर है। ग्यारह के भी डिजिट को जोड़िए तो ये आपका आता है सर दो, ये भी क्या है सर? तो प्राइम नंबर है। बात समझ रहे हैं ना? तो बाई तीन सौ सत्रह, ठीक है ना, बड़ा यूनिक कोड है, ठीक है ना। तो वही चीज कहते हैं कि जिसका केवल और केवल दो फैक्टर हो, जिसके चाहने वालों की संख्या केवल और केवल दो हो, वो आपका क्या कहलाता है सर? प्राइम नंबर कहलाता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम बात कर लें तो एग्जाम्पल के तौर पे तो एग्जाम्पल हो जाएगा दो, तीन, पांच, सात, ग्यारह, तेरह and so on and so on. ये आपका क्या कहलाता है सर? तो ये आपका क्या कहलाता है सर? प्राइम नंबर कहलाता है। ये आपका क्या कहलाता है? प्राइम नंबर कहलाता है। अब यहाँ पे हम बात करें, यहाँ पे हम बात कर लें कि सर यहाँ पे एक नोट करके पॉइंट लिखिएगा, नोट करके एक पॉइंट लिख लीजिएगा, <clears throat> नोट करके एक पॉइंट लिख लीजिएगा कि केवल केवल दो ही एकमात्र ऐसी संख्या है, दो ही एकमात्र ऐसी संख्या है, एकमात्र ऐसी संख्या है, ऐसी संख्या है, संख्या है जो इवेन होता हुआ, इवेन, इवेन होता हुआ, इवेन होता हुआ, इवेन होता हुआ भी, इवेन होता हुआ भी प्राइम नंबर है, ठीक है ना, इवेन होता हुआ भी प्राइम नंबर है, ठीक है, प्राइम नंबर है।
तो पूरे काउंटिंग नंबर में ध्यान दीजिएगा, पूरे काउंटिंग नंबर में दो ही एकमात्र ऐसी संख्या है, दो दो ही एकमात्र ऐसी संख्या है जो इवन होता हुआ भी क्या है सर, प्राइम नंबर है। दो को हम लोग इवन नंबर में भी रखते हैं और दो को हम लोग ऑड नंबर में भी रखते हैं। दो को हम लोग इवन नंबर में भी रखते हैं और दो को हम लोग ऑड नंबर में भी, sorry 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 दो ही एकमात्र ऐसी संख्या है कि जो इवन होता हुआ भी प्राइम है। दो को हम लोग इवन नंबर में भी रख रहे हैं और प्राइम नंबर में भी रखते हैं, ठीक है ना। अब सवाल यहाँ पे खड़ा है सर एक प्राइम नंबर है तो अरे बाबू हमने कहा बबुआ कि जो एक और सेल्फ से, एक और सेल्फ आ, से कटे वो आपका प्राइम है। तो ये अब जैसे सीधा सीधी है कि जिसका केवल और केवल दो फैक्टर हो, आप खुद ही बता दो भैया जी, समझदार हो कि एक के दो फैक्टर कौन कौन है, एक के दो फैक्टर कौन कौन है। आप कहेंगे सर एक का तो केवल एक ही फैक्टर है, तो आप यहाँ पे लिख लीजिए पॉइंट बना के, है ना, एक पॉइंट बना के लिख लीजिएगा, one is neither N E I T H E R, one is neither prime, neither prime nor composite, neither prime nor composite. एक ना तो प्राइम है और ना तो क्या है सर कंपोजिट है, एक ना तो प्राइम है और ना तो कंपोजिट है, एक ना तो प्राइम है और ना ही कंपोजिट है। One is neither prime nor composite, एक ना तो प्राइम है बाबू और ना ही क्या है सर कंपोजिट है, ठीक है ना, एक ना तो प्राइम है और ना ही कंपोजिट है, सॉरी फॉर इनकन्वीनियंस, ठीक है ना।
Thank you sir thank you sir हम भुला ही गए।
One is neither prime nor composite, है ना, एक ना तो प्राइम है और ना ही क्या है बाबू कंपोजिट है। बात आ गई समझ में। उसी तरह से, उसी तरह से आप यहाँ पे ये लिख लीजिए, नौ भी लिख दिए कार्य, नौ नौ लिख लिया, ठीक ना। आ, उसी तरह से आप यहाँ पे भी एक पॉइंट बना के रख लीजिए, यहाँ पे भी पॉइंट बना के आप एक रख लीजिए कि कहाँ चल गए, हाँ वो यहाँ पे भी आप एक पॉइंट बना के रख लीजिए कि sir zero, zero is neither positive, N E I T H E R, neither positive, neither positive nor negative, nor negative. Zero ना तो धनात्मक है और ना ही ऋणात्मक है, जीरो ना तो धनात्मक है और ना ही ऋणात्मक है, ठीक है ना। जीरो ना तो धनात्मक है और ना ही ऋणात्मक है, ठीक है। बात आ गई समझ में, बात आ गई समझ में, क्लियर है। तो <clears throat> यहाँ तक के चीजें समझ गए कि प्राइम नंबर किसको कहते हैं, जिसका केवल और केवल दो फैक्टर होता है वो आपका क्या कहलाता है सर, प्राइम कहलाता है। जिसके चाहने वालों की संख्या दो हो, है ना, कम आ, केवल और केवल दो हो, है ना, तो वो आपका क्या कहलाता है सर, वो आपका क्या कहलाता है सर, प्राइम नंबर कहलाता है। जैसे दो, तीन, पांच, सात, ग्यारह, तेरह, और केवल दो ही एकमात्र ऐसी संख्या है जो इवन होता हुआ भी प्राइम है। बाकी जितने भी प्राइम नंबर हैं, बाकी जितने भी प्राइम नंबर हैं वो सारे के सारे क्या हैं, ऑड प्राइम नंबर हैं। वो सारे के सारे क्या हैं, ऑड प्राइम नंबर है, विषम अभाज्य संख्या है। दो ही एकमात्र ऐसी संख्या है जो सम अभाज्य संख्या है। तो प्राइम नंबर पे और भी विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे, और भी विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे, तो उस पे हम लोग आगे चर्चा करेंगे, अगले दिन चर्चा करेंगे।
बाकी बाकी अगर आप लोगों को क्लास अच्छा लगा हो तो यहाँ पे एक क्लास समाप्त करने के बाद एक फीडबैक का ऑप्शन आता है, फीडबैक फॉर्म आता है, उसको आप सभी लोग रेटिंग ज़रूर कर दीजिएगा, रेटिंग ज़रूर कर दीजिएगा। अच्छा लगा हो तो ठीक है, ना अच्छा लगा हो तो ठीक है, जो भी आपको आपके समझ से जो भी लगे उसको रेटिंग ज़रूर कर दीजिएगा, वो हमारे लिए सबसे बड़ा धन्य होता है, ठीक है ना। बाकी अगर आपके जितने भी मित्रगण हैं, कोई अगर आपकी छात्र, कोई भी आपके साथीगण हैं जो तैयारी करना चाहते हैं प्राथमिक शिक्षक की, जो तैयारी करना चाहते हैं सर प्राथमिक शिक्षक की, प्राथमिक शिक्षक हो या फिर आपका कंप्यूटर साइंस के टीचर हो, है ना, तैयारी करना चाहते हैं, तो अगर आपको क्लास लगा अच्छा लगा हो तो आप लोग रिकमेंड कर सकते हैं कि बाई तीन सौ सत्रह कोड लगा के प्राथमिक शिक्षक के लिए सम्मान बैच में जुड़ जाए, है ना, सम्मान बैच में जुड़ जाए। अगर आप लोगों को क्लास अच्छा लग रहा हो तो बाई तीन सौ सत्रह रिकमेंड करिएगा, है ना। और आप सभी को पता है कि जीवन के सारे खतरे को हटाना है और बाई तीन सौ सत्रह लगाना है। तो अगर क्लास अच्छा लगा हो तो बाई तीन सौ सत्रह डिस्काउंट कोड के साथ आ, उनको रिकमेंड ज़रूर करिएगा कि क्लास ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है ना। बाकी सर है क्या कि सर बाकी चीजें जो है वो प्राइम नंबर के और भी फैक्ट हैं जो हम लोग अंदर में बात करेंगे। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही। पीडीएफ आपका लग जाएगा, पीडीएफ आपका लग जाएगा, क्लास समाप्त होगी पीडीएफ हम लगा देंगे, ठीक है ना, पीडीएफ आपको मिल जाएगी, ठीक है ना। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही। हमारी वाणी से यदि किसी को ठेस पहुँचा हो तो माफी चाहते हैं, माफी चाहते हैं। आ, थोड़ी सी हमारी वाणी थोड़ी कठोर है, है ना, कहते हैं ना कि खारा है लेकिन खर्रा है, ठीक है। कंटेंट पे फोकस करिए, कंटेंट में कोई कमी नहीं छोड़ेंगे, कंटेंट में कोई कमी नहीं छोड़ेंगे। बाकी खारा है, खर्रा है, थोड़ी बात हमारी कड़वी होती है, लेकिन मैं फैक्ट कर रखता हूँ यहाँ पे चीजें, और एग्जाम में ही आपको हमारी बातें याद आती है, बाकी कुछ नहीं है। तब तक जब तक एग्जाम नहीं होता है तब तक टोटली इग्नोरेंस में रखता है हमको लोग, जब एग्जाम होता है बाद में कहता है कि हाँ सही बोला है, खराब बोला है, जो भी हो डजेंट मैटर, ठीक है ना। तो ये सारी चीज आप लोग ध्यान रखिएगा, और जो भी आपके मित्रगण हैं उनको जरूर सजेस्ट करिएगा कि बाई तीन सौ सत्रह कोड लगा के ज्वाइन कर ले, और क्लास अच्छा लगा हो तो एक बार फीडबैक फॉर्म जरूर भर दीजिएगा, फीडबैक फॉर्म जरूर भर दीजिएगा। बाकी <clears throat> माना कि भाषा हमारी प्राचीन है, लेकिन क्या कीजिएगा जनाब, बड़ा ही कमसीन है, ठीक है ना। और सर एक ही चीज है कि जन्म लिया जिस मिट्टी पर उस मिट्टी का आभारी हूं, और सीना ठोक के कहता हूं गर्वित बिहारी हूं, ठीक है ना। तो थोड़ी सी मगही भोजपुरी का टोन आएगा, आगे चल के आएगा, मिलेगा, ऐसा बात नहीं है कि नहीं मिलेगा, मिलेगा, लेकिन हमारी कोशिश यही रहेगी कि हम उसको थोड़ा सा इग्नोर करके चले। और ये चीज हम यूट्यूब पे भी अपना रहे हैं धीरे धीरे, है ना, तो ये चीज हम धीरे धीरे यूट्यूब पे भी अपना रहे हैं, ठीक है। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए घर पे रहिए, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, है ना, मुस्कुराते रहिए और टेंशन लेके कभी मत पढ़िए, टेंशन लेके कभी मत पढ़िए। मैथ्स के लिए अगर आप हमारे साथ जुड़े हैं तो वादा करते हैं आपसे, अगर सवाल छूट गया तो फिर जो कहिए सो, सवाल छूट गया तो जो कहिए सो। आज के लिए फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you, जय हिंद।